हाँ भीया अपनी बहुजन समाज के लिए अरे बहुजन समाज क्या सर्व समाज के लिए ये गीत मैं देने के लिए जा रहा हूँ ये गीत ढोंग पाखंड पे आधारित है जैसा कि बड़े बड़े बिद्वान लोग बताते रहते हैं मैं कुछ नहीं कहता हूँ मैं तो छोटा सा नादान आपका सेवक हो और जब तक जिन्दगी है बावा साथ का सिपाही बना रहूँगा अपने समाज को जगाता रहूँगा कहना है क्योंकि कहते हैं कि करम प्रधा नभी सुरचिरा खाओ जो जैसे करई तास फलुचा खाओ करम प्रधा नहीं जैसा महनत करोगे वैसा फल मिलेगा अगर तुम महनत नहीं करोगे तो तुमको फल मिलने वाला नहीं है यह चोपाई कह रही है और सभी लोग समझदार है तो इसलिए बीना महनत कुछ नहीं रखा है महनत करो तो लिखा गया है आईए नई पेसकस आप लोगों के समझ देने के लिए जा रहे हैं गौर से सुने अरे इस्वरी भरोश बैठिके कहते हैं न अरे इस्वरी भरोश बैठिके घर में न रहे थाली इस्वरी भरोश बैठिके घर में न रहे थाली मैं किसी की निंद्या नहीं करता हूँ मेरी बात के ओलो एक एक बात को सुनना और फिर समझना फिर कमेंट में जवाब देना मेहनत नहीं करोगे तो फल मिलने वाला नहीं है चाय जो भी हो का गया है इस्वरी भरोश बैठिके घर में न रहे थाली इस्वरी भरोश बैठिके घर में न रहे थाली बिन खेत भी जबो ये तुम को मिले न बाली बिना मेहनत के कुछ नहीं है जब तक तुम खेत में बीज नहीं बोगे तब तक तुमें एक बाली एक दाना नहीं मिलने वाला इसलिए मेहनत करो मेहनत करो फिर अपेच्छा रखो पहले करम करो करम इसलिए भरोच बैट के घर में न रहे थाली इसलिए भरोच बैट के घर में न रहे थाली बिन खेत भी जबो ये तुमको मिले न बाली और इतना ही नहीं मेरी बात पर जड़ा विचार करना कोर करना गुरु जी गंगा में खल जो होता अंधा न खड़ा रोता लोग कहते हैं गंगा इसनान कर ले हो सारे पाप धुल जाता लेकिन मैं कहता हूं अरे मली मली धोये सरीर को धुले न मलका मैल अम नहाए गंगा तीर थियो रहे बैल के बैल है मन साप करो एक कहावत ही ना जब दिल की को ठरिया साफ हो नहीं उपर से नहाए का हो जी गंगा में खल जो होता अंधा न खड़ा रोता गंगा में खल जो होता अंधा न खड़ा रोता गंगा में खल जो होता अंधा न खड़ा रोता जिस दम लगा ये गोता नहीं नों से उजला होता जिस दम लगा ये गोता नहीं नों से उजला होता जिस दम एक अंधा होता है अगर अंधा उस गंगा इसनान में इसनान कर ले गोता लगा ले तो इसके नहीं नहीं वापस मिल जाते हैं लेकन ऐसा नहीं है कहते हैं इस शरी भरोश वैठ के तुम को न मिले ठाली अगर अरे इंसान लोगों की क्या बात करें आपने कुत्ते को देखा है कुत्ता भी द्वार द्वार पर घुम करके अपने भोजन का प्रबंद करता है है विचार करो मेहनत करना चाहिए इस शरी भरोश वैठ के घर में न रहे ठाली इस शरी भरोश वैठ के घर में न रहे ठाली जिन खेता भी जबो ये तुम को मिले न बाली और कहना है और गिलास में दूद को लेकर के पत्थरों पे नहाने काम करती है चड़ाने का काम करती है लेकिन मेरी एक बात को सुने पत्थरों को माताई बैने खोब खीर पकवडी कचवडी खोब खोथी लेकिन अपने माबाप को हाई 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 क्या बताए लेकिन मेरी समझ में ये आया पत्थरी जो भोजन करता टटी जरूर जाता अगर पत्थर भोजन करता तो टटी जरूर जाता लेकिन ऐसा नहीं है पत्थरी जो भोजन करता टटी जरूर जाता और ये सब है जूत गाता फिर क्यूं चढ़ाए डाले हमारे हिसाब से हमारा मानना है कि जितना दूद आप इधर उधर प्रसाद है खीर है इधर उधर आप फेंकती हैं वही किसी गरीब को आप खिला दीजिए आपको इससे बड़ा पुन्यापको जीवन में कभी नहीं मिलेगा के नहीं इसलिए कागया है ना इसलिए भरोशे बैठे के तुम को न मिले थाली इसलिए भरोशे बैठे के तुम को न मिले थाली इने खेला भी जबो ये तुम को मिले न बाली और इतना ही नहीं पच्चु देवियों प्यकाटे सूनी प्रथाय पाटे जो भगवान जो देवी देवता हमेंसा दया के भंडार हों जो लोगों की जान मतलब की बचाते हों वो लोगों की जान क्या लेंगे जरा बिशार करो जो खुद भगवान है लोगों को जीवन दान देता है तुम लोग भगवान से जीवन दान मांगते हो अब दूसरे का जी हाई हाई काट करके चड़ा दे कौनसा भगवान तुमसे जीव हत्या कहने के लिए कहता है अगर कहता हो तो हमसे बतावा करके पसु देवियों प्य काटे सुनी प्रथाय बाँटे पसु देवियों प्य काटे सुनी प्रथाय बाँटे और ये अपना पेट भरते देवी का पेट खादे अरे कौन भगवान कहता है कि हमारे आगे तुम जीव हत्या करवा करके ना ये तो केवल यहां के मानो ही यहां के लोग ही अपना पेट भरने के लिए नाम भगवान का और पेट अपना भर रहे केना है वो अपना पेट भर दे देवी का पेट खाली इन खेत भी जबो है तुम खो मिले न बागी इस वर भरो से वैट के तुम को न मिले खाली इन खेत भी जबो ये तुम को मिले न बागी बोली भगवान बुद्ध की बोली बाबा साव की विचार करना फिर कमेंट में सू समझ करके जवाब लिखना करणा न खुम जुम खेत टो बोली बागी Bestा टी बबोली आएखर तुम में हुआ करे रहही है करणा बढ़ खाली ओबुम की झाली ज कि विड़रेवी को ये पाल mुद जितम करेद़ को है तुम कर्षास